मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को ओणम के त्यौहार की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई। भारत के दक्षिण हिस्से और विशेष रूप से केरल में ओणम का त्यौहार प्रारंभिक हर्ष, उल्लास और उमंग के साथ पूरे देश और पूरे विश्व में मनाया जाता है। ईश्वर की अपनी धरती केरल का ये सबसे बड़ा सामाजिक पर्व है। साथियों, आप सब जानते हैं भारत मुख्यतः कृषि और कृषकों का देश है। ओणम का पर्व का खेती और किसानों से गहरा नाता है। किसान अपनी फसलों की सुरक्षा और अच्छी उपज के लिए श्रावण देवता और पुष्प देव की आराधना करते हैं। लोगों के मन में एक नई उम्मीद और विश्वास जगाती है, जिसमें आनंद भी शामिल होता है। ओणम एक पौराणिक कथा राजा महाबली से भी जुड़ी हुई है, जो साल में एक बार अपनी प्रजा से मिलने ओणम के समय आते हैं। उनके आगमन की खुशी में ओणम का त्यौहार हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाता है। हमारा मलयाली समाज चाहे केरल में रहा हो या देश विदेश के किसी भी हिस्से में हो, वो इस त्यौहार को अवश्य मनाता है। इसके माध्यम से सामाजिक संस्कृति का मेलजोल, समरसता का संदेश पूरे देश और पूरे विश्व में भी जाता है। ये त्यौहार सांप्रदायिक सौहार्द का पर्व है, जो हर प्रकार के भेदभाव को मिटा देता है। ओणम के त्यौहार हमारी बहुरंगी संस्कृति की सजीव छटा भी प्रस्तुत करता है। इस अवसर पर सजे धजे हाथी निकलते हैं, घरों को विशेष रूप से सजाया जाता है, लोग तरह तरह के प्रारंभिक परिधान पहनते हैं, नौका दौड़, अन्य कई आयोजन भी होते हैं और उसके साथ साथ पूरे देश और पूरे विश्व में ये पर्व बड़ी सांस्कृतिक आस्था विश्वास के साथ मनाया जाता है। भगवान की विशेष आराधना पूजा भी होती है। आज के दिन ईश्वर से मेरी ये कामना है कि ओणम का पर्व समस्त देशवासियों के जीवन में सुख समृद्धि लेकर आए, ढेर सारी खुशियाँ लेकर आए। आप सब पूरे परिवार के साथ स्वस्थ रहें, आनंदपूर्वक रहें। मेरी कामना है ओणम के शुभ अवसर पर बनने वाली फूलों की रंगोली आप सबके जीवन में खुशी के विभिन्न रंगों को समावेश बना रहे। आप सभी को ओणम की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई।